नमस्कार दोस्तों, Stock Market Studies में फिर से एक बार आपको बहुत बहुत स्वागत है। तो आज मैं फिर से आपके सामने कुछ इंपॉर्टेंट कंपनी के अपडेट शेयर करने वाला हूँ। तो वीडियो को पूरा लास्ट तक देखिएगा और अभी तक अपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जरूर कर लीजिएगा। कंटिन्यूसली इन्फॉर्मेशन और अपडेट्स पाने के लिए चैनल के ऊपर बने रहिएगा। तो चलो देख लेते हैं कौन सा कौन सा कंपनी है इस वीडियो के अंदर। फर्स्ट जो कंपनी है जिसके बारे में चर्चा करूँ उसका नाम है KPI ग्रीन एनर्जी। देखिए KPI ग्रीन एनर्जी के बारे में बात करूँ तो कंपनी 4900 करोड़ के आसपास मार्केट कैप है इसका और ग्रीन एनर्जी इंडस्ट्रीज में इस कंपनी एक रेवोल्यूशन लेके आ सकते हैं, क्योंकि जिस तरीके से कंपनी परफॉर्मेंस कर रहा है वो बहुत धमाका जैसा है, क्योंकि 367 से बढ़ के हो चुके हैं एक साल के अंदर अंदर 1400 के आसपास। तो एटलीस्ट आप बोल सकते हैं तो 5 गुना के आसपास कंपनी फंड आपको एक साल में कर दिया। तो इतना बड़ा धमाका हो गया तो इसका मतलब ये नहीं कि कंपनी बम्पर है तो कंपनी सुपर है, तो ऐसे मत सोचिए, क्योंकि कंपनी का मार्केट कैप अभी भी 5000 करोड़ के आसपास है। तो इसका मतलब अभी भी एक स्मॉल कैप टाइप कंपनी है। तो स्मॉल कैप टाइप कंपनी के ऊपर हमेशा आपको एक बात याद रखना है कि हाई रिस्क ही कंपनी होते हैं, जहाँ पे रिस्क बहुत हाई होते हैं और रिवार्ड मिलने का चांसेस बहुत ज़्यादा कम होते हैं, क्योंकि कंपनी का R O C R O E best देखने को मिला। एनुअल इनकम बहुत शानदार है और कंपनी का डेप्थ ऑफ इक्विटी 2.58 के आसपास है। प्रमोटर का होल्डिंग्स भी अच्छा खासा देखने को मिला और कंपनी के वो सबसे जो इंपॉर्टेंस पॉइंट लगा वो है कंपनी का क्वार्टरली रिजल्ट। जो सेल्स के मामले में कंपनी के रिजल्ट देखने को मिले 160 करोड़ से बढ़ के हो चुके 215 करोड़ के आसपास। बहुत शानदार सेल्स हुआ और एक्सपेंस भी कंपनी कंट्रोल में रखे और कंपनी का प्रॉफिट मार्जिन जो 21 करोड़ से बढ़ के हो चुके 35 करोड़। सारे टैक्स, सारे एक्सपेंस सब कुछ माइनस करने के बाद कंपनी का प्रॉफिट मार्जिन बहुत शानदार हुआ। तो कंपनी के ऊपर तो धमाका तो होगा ही। तो एक पॉइंट्स कंपनी के ऊपर बहुत वीकनेस है, वो है कंपनी का कर्जा। कंपनी करीबन करीबन दो परसेंट से भी ज़्यादा, ढाई परसेंट से भी ज़्यादा कर्जा लेके रखा है। तो कर्जे के बारे में बात करें तो कंपनी कर्जा क्यों लिया वो देखना बहुत ज़रूरी है। तो कंपनी का जो कर्जा है वो लॉन्ग टर्म के लिए है, ऐसे नहीं कि कंपनी शॉर्ट टर्म के लिए कर्जा लिया है। शॉर्ट टर्म बिजनेस में कंपनी के ऊपर दो सौ बीस तेईस करोड़ के आसपास कर्जा है। तो अभी शॉर्ट टर्म का कर्जा इतना क्यों है, क्योंकि कंपनी के जो ट्रेड रिसीवेबल है, कंपनी को रिसीवेबल हुआ 200 करोड़ के आसपास और कंपनी को ट्रेड्स पेबल करना है कितना, 122 करोड़, मतलब ऑल बोल, बोल सकते हैं 350 करोड़। तो 350 करोड़ कंपनी के जेब में तो होना चाहिए। तो एक्चुअली कंपनी के जेब में कितना है, 135 करोड़। तो बाकी 200 करोड़ कहाँ से मिलेगा? तो इसीलिए कंपनी क्या किया, शॉर्ट टर्म के लिए कंपनी ने कर्जा उठाया 220 करोड़ के आसपास। तो ये बात ठीक भी है और थोड़ा सा प्रेशराइज भी है, क्योंकि कंपनी बहुत छोटा है। अगर कंपनी को जो मतलब कस्टमर कंपनी को सप्लाई दे रहा है, कंपनी जिस कस्टमर को माल बेच रहा है, कल जगह कल जाके अगर बोल दिए कि मैं माल थोड़ा सा कम खरीदारी करूँगा, मैं पैसा देने में लेट करूँगा, तो कंपनी का बिजनेस बिगड़ सकते हैं। तो रिक्सी कंपनी है, तो जो लोग रिस्क लेने के लिए आ, बहुत इंतज़ार कर रहे थे, तो इस कंपनी के ऊपर जरूर फोकस रखिएगा। और कंपनी के ऊपर जो प्रोमोटर के पास होल्डिंग्स है वो आप देखेंगे तो 56% के आसपास प्रोमोटर के पास होल्डिंग्स है। बाकी एफ एस और डी एस के पास भी, डी एस के पास कुछ होल्डिंग्स नहीं है, पब्लिक के पास सबसे ज़्यादा होल्डिंग्स है। तो प्रोमोटर के बाद पब्लिक और एफ एस के पास ही अच्छा खासा होल्डिंग्स दिखेगा। तो डिलीवरी के जो परसेंटेज है वो देखेंगे तो कंपनी के ऊपर अच्छा खासा यहाँ पे डिलीवरी परसेंटेज देखे, देखने को मिले forty two forty, thirty two forty percent के आसपास। और जो मतलब चार्ट पैटर्न है उसके बारे में चर्चा करूँ तो एक रेंज के हिसाब से कंपनी के कप विथ हैंड पैटर्न बना था, फाइनली ब्रेकआउट हुआ और टारगेट भी हो चुके हैं। उसके बाद मैंने आपको ये भी बताया कि फिर से एक रेंज को कंपनी ब्रेकआउट करके नीचे आ रहा था। तो मेरा जो एंट्री लेवल्स था एक्चुअली इस लेवल में था और कंपनी धीरे धीरे करके आगे बढ़ रहा है। तो जिस लेवल में कंपनी आगे बढ़ रहा है एक हायर हाई बनाते आगे बढ़ा तो मतलब एक जर्नी अच्छा खासा देखने को मिल सकता है। तो आपके क्या राय इस कंपनी के ऊपर जरूर कमेंट्स करके बताना। नेक्स्ट जो कंपनी उसका नाम है क्लीन साइंस एंड टेक्नोलॉजीज। देखिए क्लीन साइंस एंड टेक्नोलॉजीज जो एक देखा है तो केमिकल सेक्टर से बिलोंग करते हैं। तो कंपनी जो मैन्युफैक्चरिंग करते हैं वो स्पेशलिटी केमिकल्स के ऊपर कंपनी ज़्यादा से ज़्यादा बिजनेस करते हैं और परफॉर्मेंस केमिकल्स के ऊपर ज़्यादा से ज़्यादा बिजनेस करते हैं। तो कंपनी का जो क्वार्टरली रिजल्ट है वो देखा जाए तो कंपनी का सेल्स के मामले में कंपनी अच्छा खासा सेल्स भी किए, 140 करोड़ से बढ़ के हो चुके 150 करोड़, उसके बाद 250 करोड़, उसके बाद 180 करोड़। तो अलग लेवल का एक प्रॉफिटेबिलिटी सॉरी सेल्स का ग्रोथ देखने को मिले। एक्सपेंस कंट्रोल करने के बाद नेट प्रॉफिट 54 करोड़ से बढ़ के हो चुके 52 करोड़ के आसपास। तो प्रॉफिट यहाँ पे अच्छा खासा हुआ क्योंकि कंपनी के ऊपर जो बिजनेस है वो बिजनेस तो ठीक ठाक चल रहा है, सिर्फ कंपनी के सेक्टर में प्रॉब्लम है, तो इसीलिए कंपनी का प्रॉफिट मार्जिन में इम्पैक्ट आया। अगर सेक्ट, से, सेक्टर में अगर गिरावट ना होता तो आज शेयर लगातार भागते चले जाते। तो हर कोई केमिकल्स कंपनी को उठाकर देख लीजिएगा, चाहे वो रिलायंस हो, चाहे वो पिडिलाइट हो, चाहे वो एसआरएफ हो, तो किसी भी कंपनी को उठा के देख लीजिएगा जहाँ पे आपको बिग बिग करेक्शन देखने को मिल जाएगा। तो कहने का मतलब यही है कि केमिकल सेक्टर में कुछ गड़बड़ी नहीं है, सॉरी इस कंपनी के ऊपर कुछ गड़बड़ी नहीं है, पूरा का पूरा सेक्टर में गड़बड़ी है, जिसके चलते कंपनी के ऊपर प्रेशराइज देखने को मिला। क्योंकि कंपनी का जो आर ओ सी है ना वो 3 साल में नहीं, एटलीस्ट 5 इयर्स देखेंगे तो अच्छा खासा नहीं बेस्ट लेवल में देखने को मिलेगा। तो यही बेस्ट लेवल कंपनी को आगे बढ़ने के लिए तैयारी कर रहा है। और एज ए इन्वेस्टर तो प्रोमोटर से लेकर F S D S public हर किसी के पास अच्छा खासा निवेश आपको देखने को मिल जाएगा। तो कंपनी के ऊपर जो लास्ट कुछ फ्यू डेज का डिलीवरी का परसेंटेज है वो आप देखेंगे तो कंपनी के ऊपर एक एवरेज लेवल 40% के ऊपर आपको देखने को मिलेगा। तो शानदार तरीके से एक एवरेजली आपको यहाँ पे डिलीवरी का परसेंटेज दिखेगा। और उसी के साथ साथ कंपनी के ऊपर चार्ट पैटर्न्स के बारे में बात करूँ तो मैंने आपको ये भी मेंशन किया कि यहाँ पर एक रेंज क्रिएट हुआ है और वो 20% के ऊपर एक रेंज क्रिएट हुआ है और वो भी 200 डेज ईएमए के नीचे रेंज क्रिएट हुआ है। तीसरे इस तरीके से रेंज के ऊपर जब भी इस लोअर साइड को टच करेगा तो मैं एंट्री लूँगा और ये अपर साइड में इसका टारगेट बनेगा। तो एंट्री लेवल बनने के बाद ही यहाँ पे टारगेट बन सकते हैं। तो मुझे लगता है अच्छा खासा टारगेट रेशियो बनने का चांसेस है।
बाकी इस कंपनी के ऊपर आपके क्या राय है जरूर कमेंट्स करना। नेक्स्ट जो कंपनी है उसका नाम है AARTI DRUGS। देखिए ये भी एक केमिकल सेक्टर से बिलोंग करते हैं, मगर इस कंपनी की एक एक्स्ट्रा बेनिफिट यही है कि कंपनी केमिकल सेक्टर के साथ साथ एपीआई के ऊपर भी काम करता है। तो एपीआई क्या है? Active pharmaceutical ingredients. Active pharmaceutical ingredients का मतलब है जो हम लोग मेडिसिन, मतलब मेडिसिन लेते हैं तो मेडिसिन जो डॉक्टर्स आपको प्रेफर करते हैं उस मेडिसिन को बनाने के लिए जो इंग्रेडिएंट लगते हैं तो उसी का ही प्रोडक्ट कंपनी बनाते हैं। तो AARTI DRUGS के ऊपर एक प्लस पॉइंट है क्योंकि कंपनी दो सेक्टर, दो अलग-अलग कैटेगरीज के ऊपर बिजनेस कर रहा है, एक केमिकल्स प्रोडक्ट के ऊपर और एक फार्मास्यूटिकल्स प्रोडक्ट के ऊपर। तो दोनों में बैलेंस हो रहा है, तो इसलिए कंपनी के जो प्रॉफिट मार्जिन है वो उसमें उसमें उतना खास करेक्शन देखने को नहीं मिलेगा। कंपनी में जो प्रॉफिटेबिलिटी है वो एक ही रेंज के ऊपर देखने को मिलेगा। इस, इसके रेंज इस तरीके से होने के पीछे एक ही कारण है कि कंपनी की जो प्रॉफिटेबिलिटी है उसका जो मार्जिन है वो इसीलिए कंपनी के ऊपर ग्रोथ हुआ। नेट प्रॉफिट जो है वो इसीलिए ग्रोथ कम हुआ क्योंकि नेट प्रॉफिट इत, अ, मत, मतलब इसलिए ग्रोथ कम हुआ क्योंकि पूरे के पूरे सेक्टर में जो केमिकल्स का जो डिमांड है वो कम हो चुके हैं और केमिकल्स का डिमांड कम होने का मतलब है कंपनी के ऊपर एक करेक्शन मोमेंटम देखने को मिला। तो एज ए इन्वेस्टर इस कंपनी के ऊपर देखिए एफ एस डी एस पब्लिक हर किसी के पास निवेश है। और देखिए एक बात मैं बता दूं, इंस्टीट्यूशन जैसे डी एस, उसके बाद दो परसेंट का होल्डिंग था वो बढ़ के हो चुके साढ़े पाँच परसेंट और एफ एस के पास बीच में वन परसेंट के आसपास होल्डिंग चला गया था, आज वो बढ़ के हो चुके हैं ढाई परसेंट के आसपास। तो एक अच्छा खासा कंपनी के ऊपर प्रॉफिट एंड ग्रोथ देखने को मिले और उस बेसिस में कंपनी में एक जर्नी भी आपको फ्यूचर में देखने को मिल सकता है। तो कंपनीज के ऊपर बैलेंस शीट के बारे में चर्चा करूँ तो कंपनी के सेल्स मतलब जो रिजर्व है वो लगातार बढ़ता हुआ देखने को मिले और बोरिंग्स भी कंपनी के ऊपर ढाई सौ करोड़ से बढ़ के हो चुके हैं पाँच सौ करोड़ के आसपास। मतलब कर्जा भी बढ़ते जा रहे हैं। हाँ, आप कह सकते हैं कि कर्जा क्या सर बहुत बड़ा हो गया? नहीं, हमेशा मैं पॉइंट फाइव जीरो के नीचे कोई भी कर्जा हो तो मैं उसको, उस कंपनी को कंसिडर करता हूँ मैं खुद के, मेरे खुद के पोर्टफोलियो में। तो उस बेसिस में देखा है तो कंपनी का कर्जा उतना नहीं है। तो ये सारे पॉइंट्स कंपनी के फ्लेवर में है। तो इस कंपनी के ऊपर कुछ डिसीजन लेने से पहले ये सारे डिटेल्स को जरूर चेकआउट करना। और उसके बाद कंपनी के लास्ट कुछ फ्यू मंथ्स के डेटा दिखा दूँ तो एक एवरेजली 40 टू 49% के आसपास एवरेज देखने को मिला, जो एवरेज निकल के आ रहा है करीबन 45% के आसपास। तो एक शानदार तरीके से कंपनी के एक प्रॉफिट एंड लॉस देखने को मिले हैं। और मैं जरूर कहूँगा इस कंपनी के ऊपर अगर आपको, अ, कंपनी के ऊपर AARTI DRUGS के ऊपर एक चार्ट पैटर्न्स के बारे में बात करूँ तो शोल्डर कम शोल्डर, उसके बाद एक बिग हेड बना, फिर से एक शोल्डर बनने की तैयारी में है। जब भी इस तरीके से कुछ पैटर्न्स क्रिएट हो रहा है तो उस पैटर्न्स के हिसाब से बात करूँ तो कंपनी इसके ऊपर एक, अ, जो जर्नी है इस लेवल को ब्रेक करने के बाद एक जर्नी अपटेन हो सकता है। तो मुझे नहीं लग रहा है कि इतना जल्द से जल्द अपटेन होगा, क्योंकि बताया जा रहा है कि 2025 से पहले केमिकल सेक्टर में उतना ज़्यादा ग्रोथ आने का चांसेस नहीं है। तो देखा जाएगा कब ग्रोथ होगा, कब फिर से करेक्शन होगा।
उस डेट के लिए मैं इंतजार कर रहा हूँ। नेक्स्ट जो कंपनी उसका नाम है, आप देख सकते हैं अल्फा लॉजिक टेक्स सिस्टम्स लिमिटेड, जो एक आईटी सेक्टर से बिलोंग करते हैं और इस कंपनी के ऊपर एक बहुत बड़ा अपडेट है, वो है कंपनी का BONUS का। 22 तारीख को company one two three ratio का BONUS देने वाला है। इसका मतलब हर तीन शेयर के बदले आपको एक शेयर BONUS के हिसाब से मिलेगा। तो ये था कुछ कंपनीज के अपडेट। तो वीडियो में अगर जानकारी अच्छा मिले तो प्लीज़ लाइक करना, दोस्तों के साथ भी शेयर करना और किसी भी कंपनीज को निवेश करने से पहले खुद के ओपिनियन के हिसाब से काम करना, क्योंकि मेरे तरफ से कोई भी यहाँ पे रिकमेंडेशन वीडियो नहीं है। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।